प्रशान जी कांग्रेस ने कहा कि राउल गांदी सामाजिक नियायक के डिस्कोर्स को विमर्ष को देश की सतह पर लाए हैं और मैं हैरान हूँ कि पेरियार से लेंगे करूना निदी तक इस देश में कब से लोग हो गए करपूरी ठाकूर और लोहिया जब नारा दिया था पि पामे सो में साथ तब राउल गांदी का जन्मा हुआ होगा ये तो मेरे ख़ल से बिल्कुल नवजात ही होंगे क्या लेकिन कांगरेस तो इतनी आत्मा मुद्या उस नगरना देश में सामाजिक नियायका अर्थी राउल गांदी ने बताया भाई आप तो बड़ा समस्या हो बसपा यहां नहीं है लेकिन मुझे कहना चाहिए जब विश्वनात प्रताप की सरकार बनी ये बहुत कम लों के इस्मरन होगा तक है कांगरेस को भी ध्यान लखनाने किसी को खारिश करने से पहले तो कांशी नाम ने बसपा का समर्थन विश्वनात प्रताप को दिया लेक लेकिन उन्होंने तो किया तो आज वो यह तो कह सकते हैं कि हम ने यह कहा था कि कांगरेस के साथ जो भी जो इलाइंस की दल बात कर रहे हैं कहीं तो उनका सबका प्रादरुभाव कांगरेस के बिरोद में हुआ है अधिकतर तो दल जो हैं जनता दल से निकले हुए जनता दल का गठन ही कांगरेस बिरोद पे हुआ था विपी सिंग जी के समय में और भी जो भी दल है उनके साथ में आज के समय में नैसरगी क्रूप से कांगरेस के बिरोदी रहे हैं और उनका जो ओट बैंक है आज के समय म कहीं के वो कांग्रेस का ही वोड बैंक रहा है 1989 मुलायम Singh जी उत्तरपदेश के मुखवंती बने उसके पहले तक कांग्रेस की सरता थी कांग्रेस देरी-देरे कमजो रूती चलेगी नावसिक के बाद से कांग्रेस या पर उत्तरपदेश दो नहीं अगर अपना वोट बैंग कहीं से वापस लाने केर सोच रहे हैं, तो लॉस किस्त का होगा, समाजवादी पार्टी का होगा, या बस पगा खीचे की वोट बैंग, तो अखलेज जी इस बात को समझ गए है, अखलेज जी मुलायम सिंह जादो जी की रणनीत पर चल है, मुलायम अखलेज जी समझ गया, या कांग्रेज के साथ गटबन करेंगे, तो हमें दोखा होगा, और दोखा भी उन्हों ने दे दिया, एक बज़े तक उन्हों उनको बिठा के रखा मत्रदेश में, खर अकलेज दिन सीटे गोजित कर दी, बार बार अखलेज जी को पीड़ा, अग पहले इनको डिनाई कर देते, तो अब राहुल गांदी जी को समझ में आया, कि अगर हमें उत्तर प्रदेश में मजबूत करना है, तो सपा का जो कोर मुद्दा है, वो हमें खीचना पड़ेगा, तो ये लड़ाई, मैं अमताब जी समझता हूं कोई भास्तियंता पार्टी इसको इसमें समझता नहीं है, ये लड़ाई समाज़ादी पार्टी और कांग्रेस के आपस किये, दोनों इस तोरे का ओड़ेगा खीचने का प्रयास कर रहे हैं, जो भी इनको कोर ओड है, और ये गटबंदर मी नहीं चल पाएगा, हम पहले से कर रहे हैं, इसलिए अभी त प्राणे में एक बात समझता जी चाह रहा था, कि 24 का चुनाव दिली की गद्धी के लिए है, कोई हो, नितीश बाबू हो, लालू परसाद हो, उनका बेटा तेजी हो, अखिलेशी आदब हो, भेंजी हो, ममता बनर जी हो, उन सब का स्टेक राज्य पर हैं, क्या, सब जानत के गुल्लक से पाइजार निकाल के अपनी जमीन गिर्मी रखे, कांग्रेस के लिए लड़ें, क्यों लड़ें भाई, 27 में तागत अजमाएं, बसपा और सपा, ये सपाई की बात कर ले, बसपा एलाइन से बार इसलिए, सपा 27 में अपनी उर्जा लगाए, तो उसको कुछ जानी लाब भी हो सकता है, 24 में उर्जा लगा के उसको क्या लाब, सांसत तीन रहें या छे हो जाएं, नहीं, उसके लिए तर्क, उसके लिए महत्तपूर्ण है कि अपना जो आइडियोलोजिकल बोट बैंक है, पिछडों का, वो बचा रहें, उस पर कांग्रेस से कर सकता है, या बड़ा नुक्षान कर सकता है उत्तर प्रदेश में, तो वो समाजवादी पार्टी कर सकते हैं, और जैसा कि आप कहा रहे थे कि बहुत बड़ा एक ओटों का चैंक, सिडूल कास्ट का भी और OBC का भी BJP के साथ गया, तो आप जैसा विद्वान, पत्रकार ब 20% पे करीब करीब आ गया है, वो नूटर ओटे चुनाओं में परिवर्तब करती हैं सीटों में, किसी की सीटे घड़ जाती है, किसी की बढ़ जाती है, और जैसा हमारे दोस्त कर रहे थे कि 2022 में जब चुनाओं हो रहा था, तो वो नूटर ओटे ज्यादा तर समाजवादी पार्टी के पक्ष में गई थी, सिर्फ इस भी गई थी, कि सायद उत्तर प्रदेश के मुखमंत्री अख्रे सियादों जी बन जाएंगी, और आपने साथ पढ़ा भी होगा, हमने पहले ही आर्ट की लिखा था, 2021 दिसंबर में, कि लगता है, टीपू के हाथ से सल्तना छिट गई है, और किसी ठापू में अटक रही है, क्योंकि जिस तरह से यह अपना चुनाव लड़ रहे थे, उससे यह लग रहा था, कहीं इन्नों ने बीजेपी का बीजेपी से सुपारी तो नहीं ले रखी है, जीताने के लिए, तो उस समय जो इस्तिती थी, जब आप 2022 में बी जानते है कि वही पार्टी रोक सकती है विजेपी को, जिसका पैन इंडिया जनाधार हो, और उस दिसा में कांग्रेस के अलावा दूसरा नहीं टिकता है, तो अगर आप गटबंदन के साथ रहेंगे, बस पांस सेकड में, अगर आप गटबंदन के साथ रहेंगे, केवाल ये डम नहीं निखाएंगे, के पैसा सीटों पर हम लड़ेंगे, तो निशीब तोर पे आप बहतर रहेंगे, और दो हजार सकताइस के क्लेमेंट रहेंगे, बाकी आपकी अपनी मली, ठीक, ठीक, जोशी जी, कांग्रेस कह रहे हैं कि आप पीछे आपको चलना होगा, इंज होती है, तो अंतिम जिसा में क्या परड़ाम आता है, क्या आगे बाते होती है, तो भूशी के गर्भ में है, लेकिन मैं जिस्चेत तोर पे इतला कहना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश में मानियकली स्याद हो जी, बड़े भाई की बोमिका में है, ये बात किसी से कोई कुदू ने, इसी पे रायता विकखरा पड़ा है, अमिताब जी, इसमें कोई लड़ाए नहीं है, तो बड़ा कौन है, खुटा कौन है, दरसल ये बड़ी लड़ाई है, और इस द carbono सभी साथ खड़े हैं, और एक साथ लड़ रहे हैं, दरसल लाइं याद जंता की लड़न पता है कि अब उनकी 24 में विदाइट्ट है दस साल उन्हों जुबले से जूट से अपना सासंग चला लिया है तेकिन अभी इसका आगी पारी जोशे जी आयम स्वरी कांग्रेस कह रही कि पूरे देश को यह पता राहूल गांदी मोदी से लड़ रहे हैं बाकी कोई नहीं लड़ रहा है ठिक यानि आप ना अखिलेस लड़ रहे हैं न म स्टालिन लड़ रहे हैं एको अहम दुत्यों नास्ति राहूल रहांदी कांग्रेस ना कह दिया अब आप देख लो ढबा बनना है अपनी जगह आरक्षित करा लो कौन से नंबर खाली है दबा वहीं पिर जंपर जोड़ दो जोशी जी ठीक है ना जोशी जी ठीक आवाद नहीं जा रही है अईसी आवाद ना जाए सोई ठीक है अब इसे क्या जबाब दोगे यह तो राय ता आजे राय अच्छी स्पहलाए है मैं कोई गवतम राणे जाब मंद मुस्कार है लेकिन मैं कोई दबी छुपी बात तो कहीं ने रहा हूं बहिए अकिर गवतम राणे ने अभी सुपारी की बात की मुझे सुपारी से कथा चूना एक याद आ गया समाजबादी बाल्यक कहरें कि भहिया आजे राय ने सुपारी लिये भाजपा से अब बताए क्या करें किस ने सुपारी लिये प्रशाद पटेल जी आपकी पार्टी की ही इसकदर पॉपुलरिटी हो गई माइकल जेक्सन टाइप की क्या हर आदमी दूसरा बतारा कि मायाबती वच्ट पाट्य प्रसा याक है अखिलेश याल आप निते हैं मेने खाड़ मोगिया solं पेदेख्ड़ से करें मेने सबको आईकार्ट वान्ट दीये क्या सब्वाए कट रियक्रें और मीने ख्याल से CPI-CPM और माले वगरा को चोड़के आपने सबको आई गार्ड वांड दी है क्या अंधाप जी देखा जातो ओरिजनली तो भारतियनता पार्टी इंदुरा कांग्रेस स्वाजवारद्वी पार्टी यह वरिजनल पार्टीयां है यह कमनेश्ट पार्टीयां बागी जितने छित्री दल कहें कि इसे कांग्रेस पार्टी से निकले हैं या कांग्रेस की विरोध्य उनका गठन हुआ अभी आमानी पार्टी होती तो इस पर भी आरूप लग जाता कि हो भी बीटी में हैंगे एजन्डा इनका कुछ है नहीं एजन्डा वह सही कि मोधी जी को अठाना अपना कोई विक्तिकाद एजन्डा नहीं है साथ में सिर्फ डवल वीच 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 पर कर लेते हैं और अखलेज जी तो खुलकर के बोल लहें जो बातें बोल दी थी जो मुलायम सिंह जी अच्छी बात है और आप यह देखी कि मुलायम सिंह यादर जी पर हमने कभी विस्टा चार कारोप नहीं लगाए बिचार कारोप तक कांग्रेस नहीं लगाया किया विचार को उनको उपर दाग लगा जीवन पर जो उन्होंने कभी किया नहीं और भरतियंता पार्टी के सर सब्सक्राइब करनी में कुछ और है कहते कुछ और हो करते कुछ और है